हेलो फ्रेंड्स, आइए आज Valentine day के लिए केक बनाते हैं। तो मैं इधर ब्रेड और oreo बिस्कुट लेके बहुत सुंदर सा टेस्टी केक बनाई है। बहुत कम टाइम में बन जाता है और उसको गैस की भी ज़रूरत नहीं तो आप कहीं भी बैठ के बना सकते हैं। आइए फटाफट शुरू करते हैं अभी केक बनाना। तो मैं इधर oreo बिस्किट लेके उसको, उसका क्रीम निकाल के अलग कर रही हूँ। दोनों बिस्किट के अंदर क्रीम होता है उसको निकाल के अंदर कर अलग कर रही हूँ। अभी हम मिक्सी जार में सारे बिस्किट को तोड़ के हम डाल देंगे। सारे बिस्किट को जो बस बिस्किट लेके क्रीम को अलग रख लेंगे। उसके ऊपर हम दूध डाल के उसको हम ब्लेंड करेंगे। लेकिन थोड़ा थोड़ा दूध डालना, एक साथ दूध डालेंगे तो हमारा ज़्यादा पानी मतलब पतला हो जाएगा बैटर, तो वो केक के ऊपर अच्छे से लगेगा नहीं। इसलिए थोड़ा थोड़ा करके धीरे धीरे करके ऐसे बैटर ऐसे फ्लोइंग कंसिस्टेंसी होना चाहिए, ज़्यादा गाढ़ी नहीं, ज़्यादा पतली नहीं। अभी हम बनाते हैं केक के लिए बेस। तो मैं इधर तीन ब्रेड ले रही हूँ, तीनों को ऐसे कॉर्नर कॉर्नर वाइज रखेंगे और हम हार्ट शेप के लिए एक सर्कल साइज़ का कटोरी लेके उसके ऊपर रख के हम ऐसे कट कर लेंगे ताकि हमारा जो हार्ट का शेप आ जाएगा ऊपर के आराम से। तो दूसरे ब्रेड को भी ऐसे ठीक ही उसी तरफ से कट कर लेंगे ताकि हमारा दोनों तरफ का जो हार्ट शेप वो आ जाएगा। तो मैं इधर टोटल नौ ब्रेड यूज की हूँ, नाइन ब्रेड स्लाइस को ऐसे एक के ऊपर एक करके मैं तीन लेयर दे दूँगी। तो थोड़ा केक का थिकनेस भी आ जाएगा और ऐसे क्रीम लगा के उसको हम सच में जैसे बनाते हैं केक वही लगेगा। तो सारे ब्रेड को मैं इधर से कट कर लिया और थोड़ा डार्क चॉकलेट लेके मैं इसे ग्रेट कर रही हूँ ताकि उसके ऊपर हम डाल देंगे गार्निशिंग के लिए। और अभी मैं थोड़ा सा दो चम्मच चीनी लेके उसको पानी से मिला के एक शुगर सिरप बना देंगे, वो हम डालेंगे ब्रेड के बीच बीच में ताकि हमारा ब्रेड ड्राई ना लगे। अभी स्टार्ट करते हैं केक बनाना। तो नीचे एक प्लेट के ऊपर मैं नीचे चॉकलेट डाल रही हूँ ताकि हमारा जो ब्रेड है फिसल के निकल ना जाए। अभी हमारा पहला लेयर जो है बिल्कुल रेडी हो चुका है। हम उसे नीचे दबा देंगे ताकि वो निकल के बाहर ना आ जाए। अभी हम डाल देंगे वो शुगर सिरप जो हम बनाए थे पानी और शुगर को मिला के, ताकि ब्रेड ड्राई ना लगे। उसके ऊपर फिर एक चॉकलेट का लेयर दे देंगे जो हम बिस्किट्स को पीस पीस के ऐसे बनाए थे, oreo बिस्किट को। फिर हम दूसरा लेयर डाल के फिर वो वाला काम हम रिपीट करेंगे, मतलब पहले शुगर सिरप और बाद में थोड़ा बिस्किट का लेयर डाल के हमारा सेकेंड लेयर जो है रेडी हो चुका है। फिर हम थर्ड लेयर मतलब फाइनल लेयर हम डाल देंगे ब्रेड का। उसके बाद फिर से हम वही वाला रिपीट करेंगे, शुगर सिरप और थोड़ा सा चॉकलेट का लेयर बिस्किट का, और पूरा साइड ऊपर नीचे चारों ओर हम डाल देंगे चॉकलेट को, ऐसे फिनिशिंग कि पता नहीं चलेगा कि अंदर ब्रेड है कि सच में केक बना हुआ है। अब जो हम चॉकलेट को ग्रेट करके मैं पाँच मिनट के लिए फ्रिज में डाल दी ताकि वो स्ट्रॉन्ग बन जाए। तो वो चॉकलेट को जो चिप्स बनाए थे उसको हम उसके साइड साइड में लगा देंगे। अब जो बिस्किट के क्रीम निकाले थे उसको तो हम फेंकेंगे नहीं ना, खाना वेस्ट नहीं करना है ना। तो उसको मैं इसे कुछ फ्लावर बनाने के लिए कोशिश कर रही हूँ। उसके ऊपर मैं उसको cherry डाल दूँगी तो दिखने में वो अट्रैक्टिव लगे और सबको पसंद आ जाए खाने में।
तो देखो अभी वो बिस्किट के क्रीम लेके मैं एक फ्लावर बनाने के लिए कोशिश कर रही हूँ, रोज़ बनाने के लिए। ऐसे अपोजिट अपोजिट लगाऊँगी एक एक लेयर करके, ताकि आराम से एक फ्लावर बन जाएगा। अब हम उसके ऊपर रख देंगे और थोड़ा थोड़ा और थोड़ा डेकोरेट कर लेते हैं क्रीम से और चेरी से। और देखिए केक बहुत सुंदर दिख रहा है और बहुत टेस्टी भी अंदर से लगेगा नहीं कि आप ब्रेड लेके बनाइए और कम टाइम में बन जाता है और गैस की भी ज़रूरत नहीं, तो आप कहीं पे बैठ के ये वाला बना सकते हैं। अगर आपको ये वाला रेसिपी पसंद है तो प्लीज़ उसे लाइक शेयर और कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आइए अब केक कट करके देखते हैं। तो वैसे तो दिल किसी का तोड़ना नहीं चाहिए, लेकिन बिना कट कर हम केक कैसे खाएं। देखिए अंदर से बहुत टेस्टी है और दिख रहा है लेयर भी। And happy Valentine day to all.